इस इस इसर बता दिया झेक्सट है है हिस्ट दोट परक्गिजिट्स वीुच्षाट टेक्सवर्ल और उन्ली इससिंप्र इंप्लाई हम ने बता था तरश्वरेतो सोर्व परक्युजिट्स टीन लोंगो टेक्सवर्र होती है जो सभी को को टेक्स होला तो दूसरी कटेक्री में आ चुके हैं इसके अंदर सबसे पहला मोटर कार इस पिसिफाइड इंपलाई कौन होता है सब को पता है न hane-New दोपता करो लिए का वीडियो देखें के मोटर कार मोटर कार स्थी मोटर कार सिबाई को कार यह फिस्लीटी देता है पहली सिच्वेसन है यदि मोटर कार स्थी एंप्लाई को बिदाउट रेनिंग और मेंटिनेंस देता है बिना पिट्रोल डीजर का खर्चे के विना केवल कार दे दिया रनिंग और मेंटिनेंस नहीं देता अगर परसनल यूज के लिए दिया है तो पूरी तरह टेक्सवल होगा कितना टेक्सवल होगा डेप्रिसेशन टेक्सवल होगा वो मोटर कार की वैल्यू का 10% टेक्सवल कर लेंगे या किराय पे लेके दिया है तो किराया टेक्सवल होगा साथ में ड्राइवर भी दिया है तो ड्राइवर के सहली भी जोड़ देंगा यदि चाल लाग की गाड़ी आपको दिया तो चाल लाग का 10% चाल लेकिन पार्टली आफिशियल, पार्टली पर्सनल है, तिस्माल कार है या बिग कार है, इस्माल कार में कार के लिए 600 रुपए टैक्सल होगा, प्लस ड्राइवर है अगर साथ में तो 900 जुड़ जाएगा, बिग कार के लिए 900 प्लस 900 ड्राइवर का, अब तुम लोग जानना small car और big car क्या होती है engine की capacity आपको याद रखनी पड़ेगी small car वो car है जिसकी engine की capacity 1.6 liter या उससे कम है या 1600 cc इससे कम है तो small car होगी और engine की capacity 1.6 liter या 1600 cc से जादा है तो big car होगी और आपके कुछ चलतू car के नाम भी याद करके उनकी cc याद करने पड़ेगी क्योंगे examiner राज कर question देतने हैं direct तो कहते steam car दे दिया है अब steam car की आपको वही नहीं पता capacity नहीं पता था आप small लगाओगे big लगाओगे फिर आपको question हो गलत हो जाएगा तो car के बारे में भी थोड़ी knowledge आपको लेनी पड़ेगी next chart यहादी employer imply को motor car की सुभिता देता with running and maintenance उसमें running and maintenance नहीं था इसमें running and maintenance तो personal use है fully taxable होगा क्या-क्या taxable होगा depreciation 10% या higher charges कि रायप जो देगा running and maintenance भी यहाँ include हो जाएगा और sell लिया driver office use है कुछ भी taxable नहीं होगा partly official, partly personal है small car है तो 1800 plus 900 driver का big car है 2400 plus 900 driver का third है chart इस chart में यह कहा है कि employer अभी तक दो चार्ट में क्या था कि employer की car होती थी employee को देता था इस वार car किसकी होगी employee की car है employer के वाग खर्चा देगा तो अगर personal use है पूरी की पूरी taxable होगा क्या होगा running and maintenance के जितना देता है ड्राइवर का देता है office user कुछ भी taxable नहीं होगा partly official, partly personal, small और big small car में जितना running और maintenance early up driver का दिया है उसमें से घटा देंगे 1800 car के लिए 900 ड्राइवर के लिए और big car है तो running and maintenance early up driver में से घटा देंगे 2400 car का और 900 ड्राइवर का और कुछ इंप्लाई से भी more than one car है मतलब कई car हो उसके पास वो कहता कोई भी car में आप चड़िए तिस दिस्तित में बोला गया है कि एक car को partly official, partly personal मानेंगे, बाकि सब car को personal मानेंगे कई car हैं तो कोई एक car को आप क्या मानेंगे, partly official, partly personal बाकि सारी car को personal मानेंगे तो कि एक को बाकि सारी